Good evening everyone, welcome back to DAKSHTAcademy channel. तो आज जो हमारी लाइव क्लास है, और आई एम सॉरी मैं 10 मिनट लेट हो गई, लेकिन हम अपनी क्लास पूरी ज़रूर करेंगे कि जो भारत की दूसरी स्वदेशी कोरोना की जो दवाई है, दवाई अगर पूछा जाए, याद रखिएगा शुरुआत में एक चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी कि अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत की पहली वैक्सीन कोरोना वायरस के खिलाफ, तो आप किसका नाम बताएंगे? कोवैक्सीन का। लेकिन अगर ये पूछा जाए आपसे कि भारत की पहली दवाई anti Covid medicine या कोरोना रोधी पहली भारत की पूर्ण रूप से स्वदेशी दवाई, तो आप किसका नाम लेंगे? 2DG। तो ये 2DG जो मेडिसिन है ये क्या है, ये आज हम पूरा वीडियो में डिटेल से पढ़ेंगे। तो वीडियो को, अ, लास्ट तक देखें और प्लीज़ अगर आपको लगता है कि आपके लिए थोड़ी बहुत भी मेहनत की जाती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए एक मिनट रुक जाइए प्लीज़, तब तक के लिए अगर आपका कोई कमेंट है तो आप पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। तो 2DG vaccine, एक मिनट, हाँ तो आई एम सॉरी थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम थी उसके लिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। तो पहले आपके कमेंट देख लीजिए जाए कि आपकी कोई क्वारी है। तो टॉपिक हमारा क्या है? 2DG कि भारत की जो पहली Anti Covid Medicine है, जो पूर्ण रूप से स्वदेशी है, उसका आखिर क्या काम है, क्या उसके हमारी बॉडी में फंक्शन है कि अगर किसी मरीज को कोरोना हो जाए तो किस तरह से ये उस मरीज को जो है कोरोना से बचाएगा, उसकी जो है रक्षा करेगा। साथ ही हम देखेंगे कि हमारी बॉडी में जाकर ये काम कैसे करता है। ओके, तो पूरा हम देखेंगे। तो सबसे पहले रियली सॉरी कि शुरुआत में थोड़ी डिस्टर्बेंस हुई आप लोगों को। चलिए शुरू करते हैं। पर ना आप इंस्टाग्राम पे रिप्लाई, चलिए बाद में चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, तो शुरू करते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि जो भारत की पहली Anti Covid Medicine यानी कि जो पहली कोरोना रोधी जो दवाई है उसका क्या नाम है, 2DG, जिसकी फुल फॉर्म सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए। और इसकी फुल फॉर्म क्या है, टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज। क्या है, टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज। इससे आपको एक अंदाजा हो गया होगा इसकी फुल फॉर्म से कि जो 2DG हमारे Anti Covid Medicine है ये दरअसल क्या है, ये आपका ग्लूकोज का एक, ग्लूकोज का ही एक एनालॉग है या ग्लूकोज का ही एक रूप है। तो नाम में भी देख लिए ग्लूकोज आ रहा है, तो ये जो दवाई है इसमें यह एक ग्लूकोज का ही रूप है जो कि पाउडर फॉर्म में है। किस फॉर्म में है, पाउडर फॉर्म में। मरीज को जब यह दवाई दी जाएगी तो यह पाउडर फॉर्म में दी जाएगी, मतलब पानी में घोल के मरीज को ये जो दवाई है ये लेनी होगी। तो ये चीज आप याद रखें। यस अमन कुमार, बिल्कुल इट्स पाउडर फॉर्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीडियो को प्लीज जरूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दें। दूसरा क्वेश्चन अगर आपसे पूछा गया कि भारत, ठीक है हमें पता लग गया कि ये जो मेडिसिन है ये पूर्ण रूप से क्या है, स्वदेशी है, लेकिन स्वदेशी है तो हमें ये बताइए कि ये कौन सी इंस्टीट्यूट के द्वारा बनाई गई, तो ये किसके द्वारा बनाई गई है, तो ये जो दवाई है DRDO के द्वारा बनाई गई है। DRDO जिसकी फुल फॉर्म है defence research and development organisation, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, कोई बता सकता है कि DRDO का भारत में हेडक्वार्टर कहाँ है? जल्दी बताएं कमेंट करके। ओके जूम करिए, ठीक है। एक्चुअली आज हमारे थोड़ा टेक्निकल प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है क्योंकि अभी कोई है नहीं है यहाँ पे, तो प्लीज़ थोड़ा एडजस्ट, एडजस्ट कर लिए, मुझे सुन के कर लीजिए। तो DRDO का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में बिल्कुल सही है आपका विकास पांडे जी, आंसर बिल्कुल सही है। तो DRDO का जो हेडक्वार्टर है वो आपका DRDO भवन न्यू दिल्ली में है। ये हमें पता चल गया DRDO ने ये जो है इस जो मेडिसिन को बनाया है, लेकिन भारत में कौन सी इंस्टीट्यूट को या कौन सी लेबोरेटरी को Anti Covid Medicine 2DG का निर्माण करने का जो काम है वो दिया गया है, तो कौन सी जो लेबोरेटरी है भारत में 2DG vaccine बना रही है, कोई बता सकता है?
जल्दी बताएं कौन सी, मैं आपके कमेंट्स देख रही हूं साथ साथ। इनमास एंड डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरी, बिल्कुल सही, वेरी गुड विकास पांडे, बिल्कुल सही आंसर है आपका। तो भारत में डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरी के द्वारा इस वैक्सीन, इस मेडिसिन का निर्माण किया जा रहा है। दूसरी चीज आपको याद रखनी है कि इसे मंजूरी किसने दी है? जो जितने भी हमारे देश में, जितने भी जो हमारे देश में कोई दवाइयाँ बनाई जाती हैं, कोई इंजेक्शन बनाए जाते हैं, तो उसके लिए पहले जरूरी है मंजूरी किसके द्वारा दी जानी, डीजीसीआई। तो डीजीसीआई याद रखें, डीजीसीआई के द्वारा हमारे देश में अगर कोई भी दवाई बनाई जाती है तो पहले उसे मंजूरी किसकी लेनी होती है, डीजीसीआई, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, drug controller drug control general of India. और इसका भी हेडक्वार्टर आपके कहाँ है, इसका भी हेडक्वार्टर आपका दिल्ली में है, ठीक है। और इस जो एंटी कोविड जो आपकी मेडिसिन है इसे भी डीजीसीआई ने ही जो है आपातकाल मंजूरी दी है, ताकि जो कोरोना वायरस के जो केस है जिससे कई लोगों की जानें भी जा रही हैं, जल्दी से जल्दी उनको ठीक किया जा सके। कैसे ठीक किया जा रहा है इसकी दवाई के द्वारा, वो हम आगे अभी डिस्कस करेंगे। हाँ बिल्कुल सही। हम्म DRDO established in 1958, very good Nagbhushan जी। दूसरी चीज अभी, और एक और चीज बताना भूल गई डिस्कस करना, कि जो डॉक्टर्स रेड्डीज लैबोरेटरी है जो इस मेडिसिन को बनाएगी, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वो कहाँ स्थित है, वो आपके कहाँ है, वो हैदराबाद में है। तो ये चीज भी याद रखें। उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो एंटी कोविड जो मेडिसिन बनाई गई है 2DG, ये कैसे काम करती है। हमें पता है कि ये कोरोना जो मरीज हैं उनको ठीक करने के लिए दवाई बनाई गई है, गई है, लेकिन कैसे ठीक करेगी वो हम कैसे, इसका आंसर क्या होगा। तो ये जो दवाई है इसकी खास बात ये है कि ये जब दवाई हम लेंगे, एक पाउडर फॉर्म में होता है, पानी के साथ घोलकर जब कोरोना वायरस के जो संक्रमित मरीज हैं उनको ये दवाई दी जाती है, तो ये जो दवाई है सिर्फ उन्हीं सेल को इन्फेक्टेड करती है, यानी कि उन सेल को निशाना बनाएगी, उन कोशिकाओं को निशाना बनाएगी जो कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड हो चुके हैं। यानी कि जो हमारे हेल्दी सेल है उनके साथ ये है जो दवाई है, मेडिसिन है, कोई छेड़छाड़ नहीं करती। सिर्फ वो सेल जो कि इन्फेक्टेड हो चुके हैं उनके साथ उनको जाकर ये जो दवाई है उन पर इफेक्ट करेगी, ताकि जो इन्फेक्टेड सेल हो चुके हैं उनको ठीक कर सके, यानी कि उन सेल की आगे ग्रोथ ना हो सके। तो जो इन्फेक्टेड हो हो चुके हैं हमारी बॉडी के सेल कोरोना वायरस के कारण, उनको जाकर उसकी जो ग्रोथ है, उसकी जो एनर्जी प्रोडक्शन है, उस सेल की यह जो दवाई है वो रोक देती है, जिससे कि आगे उस व्यक्ति की जो सेल है वो इन्फेक्टेड कोरोना वायरस के कारण ना हो सके। क्लियर? तो इस तरह से ये जो दवाई है ये आपकी काम करती है। क्लियर? तो पता चल गया कि कैसे काम करती है।
उसके बाद क्वेश्चन आता है कि ठीक है, अब हमें पता चल गया कि ये इसका काम क्या है, कैसे जो कोरोना वायरस के मरीज में जाके ये काम करती है, लेकिन काम कर दिया तो इसका काम क्या है, इसका जो रियल फंक्शन है वो क्या है, क्यों ये दवाई बनाई गई। तो ये जो दवाई बनाई गई इसके काफ़ी ट्रायल, तीन ट्रायल हो चुके हैं और उसके बाद ये देखा गया कि इसका जो मेन फंक्शन है, ये जो दवाई हेल्प किस में करेगी कि वो मरीज जो कि कोरोना वायरस से संक्रमित हो चुके हैं, जो आईसीयू तक पहुंच चुके हैं, उनको जल्दी अगर ये दवाई दी जाए तो वो जल्दी ठीक हो रहे हैं। दूसरी चीज, उन मरीजों की जो ऑक्सीजन पर डिपेंडेंसी है, ऑक्सीजन पर जो निर्भरता है, वो काफी कम तक जो ये मेडिसिन है वो कम कर देती है। तो आपको पता है कि हमारे देश में ऑक्सीजन की वैसे ही बहुत हॉस्पिटल्स में हॉस्पिटल की कमी, ऑक्सीजन की कमी के कारण कई मरीजों की मृत्यु भी हो गई, डेथ भी हो गई। तो ये मेडिसिन हमारे लिए एक जीवनदायक हो सिद्ध साबित होगी, क्योंकि जो ये मेडिसिन है ऑक्सीजन की डिपेंडेंसी को ही कम कर देगी। क्लियर? तो इस तरह से जो ये मेडिसिन है 2DG, ये हमारे काफ़ी जो है हमारे लिए जीवनदायक है, एक वरदान जो है वो साबित होगी। तो अभी आपका कोई भी अगर डाउट है 2DG medicine के बारे में तो आप पूछ सकते हैं। जो लोग बाद में जुड़ चुके हैं तो आप पूछ सकते हैं। तो कोई भी अगर आपको डाउट हो आप पूछ लें। अमन कुमार बिल्कुल सही आंसर है, it reduce the dependency on oxygen. Chandradeep, mucormycosis हो गया, यानी कि ब्लैक फंगस हो गया, क्या हो गया? जल्दी से अपना जरूर इलाज करवाएं अगर हो गया सच में। गुड इवनिंग सी अदिति जी, अभी प्राइस का नहीं पता है, अभी फिक्स नहीं हो पाया है ना, तो जैसे ही मुझे पता लगेगा मैं आपको कम्युनिटी में जरूर बता दूंगी, ठीक है। 2DG को लॉन्च कर कर दिया जा चुका है अभी मंडे को ही, जो हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और जो आपके हेल्थ मिनिस्टर हैं जो आपके डॉक्टर हर्षवर्धन, उनके द्वारा जो लॉन्च कर दिया गया है। अभी लगनी शुरू नहीं हुई है मार्केट में, वो अलग बात है। इसको बनाने, इसको जो शुरुआत ने जो लॉन्च की किसने बनाई है, DRDO ने, ठीक है। तो defence research and development organisation, इसका जो हेडक्वार्टर है DRDO भवन न्यू दिल्ली में है, लेकिन इसे भारत में अमन कुमार जो बना रही है, जिसको काम दिया गया है वो बनाने का, वो लेबोरेटरी है doctors Reddy's laboratory. Okay, mucormycosis contagious नहीं है, ठीक है, कंटेजियस यानी कि एक दूसरे को फैले, ये नहीं है। अगर एक दूसरे को फैलती अमन कुमार कंटेजियस होती तो आप सोच सकते हैं कि मैंने अगर आपको वीडियो देखी है म्यूकोरमाइकोसिस या ब्लैक फंगस, उसमें मैंने आपको बताया था कि ये पहले भी एनवायरनमेंट में मौजूद था। अगर आप ब्रेड को सड़ा गला दे तीन चार दिन तक तो उस पर भी आपका जो काले रंग की जो फंगस आती है वो भी ब्लैक फंगस ही है, तो उससे भी हमें फैल सकता था अगर हो सकता है। लेकिन वो सिर्फ उन लोगों को टारगेट करता है जिनकी इम्यूनिटी कम हो, जो कोरोना वायरस से ठीक हुए हो, जिन्होंने स्टीरॉयड लिया है, या फिर जिनका जो डायबिटीज जिसको होती है, उन लोगों को ज्यादा अफेक्टेड करता है।
ओके विकास पांडे जी जून में लगेगा, thank you बताने के लिए, जून में लगेगा विकास पांडे जी बता रहे हैं। कोरोना वायरस आरएनए है विभूति झा, आरएनए। वैक्सीन लेने पर क्यों बीमार हो जाते हैं जयप्रकाश जी? अगर हमारी बॉडी में कोई भी फॉरेन बॉडी जाएगी तो कुछ भी जाता है तो बुखार जो है आता है, क्योंकि हमारी जो इम्यूनिटी है उसके खिलाफ रिएक्ट करती है और उसके खिलाफ एंटीबॉडीज बनाती है, तो हमारे शरीर में फीवर आता ही है। अगर आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों को भी जब वैक्सीन लगती है, उनको जो पोलियो की ड्रॉप्स पिलाई जाती है या फिर और कोई उनको जो डिप्थीरिया, डीपीटी कोई भी वैक्सीन लगती है, तो छोटे बच्चों को भी हॉस्पिटल में वैक्सीन देते हुए उनको बता दिया जाता है मदर को कि बच्चे को बुखार आ सकता है। तो अब तो, तो ये तो कोरोना वैक्सीन है तो इससे तो आ ही सकता है बुखार, ठीक है, तो उससे कोई डरने की जरूरत नहीं है। ओके अमन कुमार, बहुत अच्छी बात है, रिकवर हो चुके हैं तो। शिव अक्षीश जी, बीमारी किसी को भी हो सकती है, ब्लैक फंगस हो सकता है, लेकिन कंडीशन जो क्या है, किस किस को हो सकती है, वो मैंने ब्लैक फंगस या जो म्यूकोरमाइकोसिस जो आपकी आ, मैंने वीडियो बनाई थी उसमें क्लियर बताया है, आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। Okay Aman Kumar ji, first dose ले ली है आपने, ठीक है, अच्छी बात है। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, जितने भी लोग लाइव आ चुके हैं वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दें। और अगर आप जुड़ना चाहें हमारे साथ तो इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, Twitter तीनों पर DAKSHTA Academy अगर सर्च करेंगे। टेलीग्राम पर बहुत चीज़ें डाली जाती है तो टेलीग्राम पर ज़रूर फॉलो करें। इंस्टाग्राम पर भी, इंस्टाग्राम और Twitter का जो लिंक है मैंने कम्युनिटी में जाकर अगर आप देखेंगे तो वहाँ दिया हुआ है, या चैनल की अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, और कोई क्वेश्चन आप लोगों का? वैक्सीन लगने के बाद भी डेथ क्यों हो रही है अमन कुमार? ये जो अभी जो सेकंड वेव आई है कोरोना वायरस की, जो वायरस आए बहुत खतरनाक है, म्यूटेंट जो है हो चुका है और ये एकदम से जो है बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है हमारी बॉडी को। और मतलब ये हमारे नॉन भी है, काफ़ी लोगों की डेथ हुई है इससे, जो हमारे रिलेटिव में भी। तो ये जो है बॉडी को टाइम ही नहीं देता कि आप उससे रिकवर हो सके, फटाफट ये जो लंग्स में जाके उसको इन्फेक्ट कर देता है। डिपेंड करता है कि वो जो म्यूटेंट है, जो वायरस है, वो किस तरह का है, ठीक है। तो सेकंड वेव में अगर आप न्यूज़ में देख रहे होंगे तो बार बार अभी दो दिन पहले जो केजरीवाल जी ने बताया था कि ये जो वाय, ये वायरस रिलेटेड कि ये सिंगापुर सिंगापुर स्ट्रेन है, तो उस पर काफ़ी विवाद चल रहा है। सिंगापुर देश ने केजरीवाल को मतलब काफ़ी निंदा की है उनकी कि आपने हमारे देश का नाम कैसे ले लिया। तो अलग अलग स्ट्रेन है, उनका अलग अलग एक्शन हो सकता है। देखिए वायरस जो है अपना डीएनए या फिर जो आरएनए वो चेंज करता रहता है, और जब उनका जो जेनेटिक मटेरियल चेंज होता है तो उसका जो नया रूप सामने आता है उसे हम क्या कहते हैं, म्यूटेंट है उसका, उसका एक अलग वेरिएंट आ गया। तो वो डिपेंड करता है कि आप किससे इन्फेक्टेड हैं। तो बेस्ट चीज़ यही है कि आप अपनी इम्यूनिटी को इतना स्ट्रॉन्ग करिए कि आपको कोई वायरस जो है वो अफेक्ट ना कर पाए।
बोर्ड ब्लर हो रहा है Priyanshu Raj ji, I am sorry उसके लिए, क्योंकि आज मेरा कुछ टीम हमारे साथ नहीं है। तो आप, मैं बता रही हूँ, आपको कोई डाउट है तो वर्बली आप उनसे पूछ सकते हैं, ठीक है। 2DG vaccine, vaccine नहीं दवाई है, तो इसके बारे में नहीं पता। ये देखिए वैक्सीन के जो गाइडलाइंस होते हैं कि आप इन इनको दे सकते हैं, लेकिन ये दवाई है सिंपल, ये पाउडर फॉर्म में, जैसे हम दवाई किसी को भी दे देते हैं, बच्चे को, बूढ़े को, ऐसे ही ये जो दवाई है, तो ये वैक्सीन नहीं है। और एक और चीज़ डिस्कस करना चाहूँगी, अभी कल भी हमने डिस्कस किया था लाइव में, कि जो पहले अभी जो वैक्सीनेशन है 1 मई से आपका 18 प्लस के लिए शुरू हुआ था, लेकिन अभी बहुत जल्दी ट्रायल शुरू होने वाले हैं 10-12 दिन के बाद जो है आपके वो बच्चे यानी कि 2 साल से 18 साल तक के बच्चों पर भी जो वैक्सीन के ट्रायल शुरू हो जाएंगे, जिसके बाद से उनको भी वैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी। ओके, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर आपको लगता है कि आप लोगों के लिए मेहनत की जाती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और कोई अगर आप लोगों का कोई भी डाउट है इस मेडिसिन के अलावा, अगर आप वैक्सीन से रिलेटेड कोई भी पूछ, क्वेश्चन पूछना चाह सकते हैं तो बेझिझक पूछ सकते हैं। महाराष्ट्र में बहुत मोर्टल रेट है, यस जी जी नाइन जी बिल्कुल सही, लेकिन अब जो तीन चार दिन से कम केसेस आ रहे हैं महाराष्ट्र में और बाकी दूसरे देश, देश के दूसरे हिस्सों में भी। यस सिया दीदी जी, मैंने आपको एक कमेंट भी किया था, अपने कम्युनिटी में भी ये कमेंट किया था, तो मैंने भी आपको बोला था कि कल I am sorry मैंने उसको वैक्सीन बोल दिया था, तो उसके लिए सॉरी। तो ये दवाई है, याद रखें, 2DG क्या है, मेडिसिन है, ठीक है। वैक्सीन कितने प्रकार की है जय प्रकाश जी? अभी वैक्सीन 3 ही है, कोविशील्ड, कोवैक्सीन और स्पुतनिक वी वैक्सीन, जो हमारे देश में इन तीनों वैक्सीन को मंजूरी मिल चुकी है। और दवाई कौन सी है? ये है anti covid medicine 2DG। Okay, two side effect Shiv Ashish ji वही आपके फीवर, मेनली जो साइड इफेक्ट है फीवर, बॉडी एक, आपका जो मतलब सर दर्द होता है, और इसके अलावा थोड़ी बहुत घबराहट भी होती है, तो ये आपके 2 दिन तक साइड इफेक्ट रहते हैं। यस राजवेद जी बिल्कुल देते हैं। और बायोलॉजी की क्लास चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो अलग से फोल्डर भी बना हुआ है, बायोलॉजी के अलग से फोल्डर बना हुआ है, उसमें वीडियोस है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का अलग फोल्डर है, ज्योग्राफी का, हिस्ट्री का, तो आप उनमें जाके वीडियोस देख सकते हैं। स्पुतनिक वी वी वैक्सीन अभी अभी पता नहीं अमन कुमार जी, लेकिन उसकी पहली खेप और दूसरी खेप इंडिया में ज़रूर आ चुकी है रशिया से, अभी लगनी शुरू नहीं हुई है कोई नहीं, केस आ चुका है, पहली डोज लग भी लगनी शुरू हो चुकी है, पिछले हफ्ते को डेट नहीं पता, हैदराबाद में फर्स्ट डोज लगी है स्पुतनिक वी वैक्सीन की, अमन कुमार जी, ठीक है।
यस राहुल राज जी, सिर्फ आरएनए है जो आपका कोरोना वैक्स जो वायरस है वो उसमें जो डी आपका जेनेटिक मटेरियल है डीएनए बिल्कुल नहीं है, उसमें आरएनए है। आरएनए में भी कौन सा, मेनली एमआरएनए, ठीक है। प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कोई कोई भी क्वेश्चन हो तो बेझिझक पूछें वैक्सीन के बारे में, मेडिसिन के बारे में। वैक्सीन लगवाने के बाद प्रिकॉशंस क्या है? सेजल सोनी जी, प्रिकॉशंस यही है कि वैक्सीन लगवाने के बाद आप दो दिन तक रेस्ट करें, आपको साइड इफेक्ट आ रहे हैं तो उनको देखें, बुखार आ रहा है तो पीसीएम ले, बॉडी एक हो रहा है, दर्द हो रहा है तो भी पीसीएम ही ले। उसके अलावा बाद में आपको प्रिकॉशंस यही लेनी है कि चाहे आपने दवाई ले ली लेकिन फिर भी लापरवाही नहीं करनी है, मास्क सैनिटाइजर का प्रयोग फिर भी करते रहना। ओके, डीजी फुल फॉर्म की जो आपकी फुल फॉर्म है यहाँ लिखी हुई है, दिख नहीं रहा होगा, I am sorry आपको, टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज, ठीक है। किसने क्वेश्चन पूछा है? Ashish Khatri ji, two deoxy G glucose. Okay, Aman Kumar ji, are you vaccinated? Yes I am vaccinated. मुझे फर्स्ट डोज लग गई थी जैन में, सेकंड डोज फेब में। मेडिसिन सभी एज को लग सकती है। यस ये दीजिए, जैसे हम मेडिसिन ले रहे हैं ये भी एक मेडिसिन है। कल मैंने आपको वैक्सीन बोला था उसके लिए रियली सॉरी। वैक्सीन में क्या था कि ट्रायल होंगे पहले उसके लिए। अभी जो मेडिसिन के बारे में भी ऐसा कुछ भी नहीं आया कि इन इन जो एज ग्रुप को ही ले सकते हैं, क्योंकि एक सिंपल ये मेडिसिन है जिसको कोरोना जिसको हो चुका है उनको ठीक करने के लिए दी जाएगी ताकि जल्दी वो लोग ठीक हो सके और ऑक्सीजन पर डिपेंडेंसी उनकी कम हो। फीवर कौन सी टैबलेट ले? पैरास्टामोल। सुमंत यादव जी। शिव आशीष जी, वैक्सीन कौन सी लगवाएं? जो आपको मिल जाए आपके नियर बाय सेंटर पर उसी वो ही आपकी वैक्सीन लगवा ले, क्योंकि एक बार आपका नंबर चला गया रजिस्ट्रेशन कराने के बाद पता नहीं फिर दोबारा कब आए और उस टाइम वैक्सीन अवेलेबल कोई होगी भी या नहीं होगी आपको नहीं पता होगा। पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है हमारे देश की और जो स्टॉक है वैक्सीन का कम है, इसलिए ये वेट मत करिए कि कोवैक्सीन आएगी, कोविशील्ड आएगी, स्पुतनिक वी आएगी तो हम वो लगवाएंगे। जो भी अवेलेबल है उसी टाइम आप वो लगवा लें। यस अमन कुमार जी बिल्कुल आ गई है सेजल सोनी जी, मैंने कल परसों न्यूज़ में देखा है, आ गया है, एक बार चेक करें, आ चुकी है, मैंने न्यूज़ में सुना है, सेकंड डोज भी आ गई है। कोरोना कब तक खत्म होगा ये आशीष आशुतोष कुमार जी ये आंसर आपको मिल जाए तो प्लीज़ मुझे भी बताइएगा। यस लोग नहीं मानते राहुल राज जी, हाँ बिल्कुल ये तो है। जी नाइन जी मुझे नहीं पता वैक्सीनेशन के बाद स्कूल शुरू होंगे कि नहीं होंगे, क्या होगा, होंगे क्यों नहीं होंगे, कब तक निठल्ले बैठेंगे टीचर्स और बच्चे, सॉरी।
रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन के जो है आपका रजिस्ट्रेशन करवाना है तो आप जो है आपके कोविन पर वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करा दें, ठीक है, कोविन एप्लीकेशन पर। अश्विन राणा जी, लाइव क्लास चलाने के लिए क्या चाहिए? कैमरा चाहिए, सामने आप खड़े हो जाइए, लाइव देते रहिए। एक डोज जो लगे दूसरे, हाँ प्रदीप सोलंकी जी आपका क्वेश्चन अच्छा है, एक डोज जो लगेगी दूसरी डोज में वही लगेगी या नहीं? तो वीडियो जब मैंने बनाई थी तब मैंने क्लियरली बताया था कि कोवैक्सीन और कोविशील्ड की पहली और दूसरी डोज सेम है, लेकिन स्पुतनिक वी वैक्सीन की पहली और दूसरी डोज जो है एक दूसरे से अलग है। तो याद रखिएगा, अगर आप स्पुतनिक वी वैक्सीन लगवाने जाते हैं तो हेल्थ वर्कर को प्लीज़ इंश्योर करिएगा कि आपको ये दूसरी डोज लगनी जा रही है, ताकि वो दूसरी डोज ही आपको लगाए, क्यों पहली डोज गलती से ना लगा दे, क्योंकि पहली और दूसरी एक दूसरे से स्पुतनिक वी वैक्सीन की डोज अलग-अलग है। कोविशील्ड और कोवैक्सीन में सेम है। ओके, और कोई क्वेश्चन है तो उसके बाद हम बंद करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे, please thumbs up. Biology class का लिंक कहाँ से मिलेगा आपकी? राजवेद धुलकुट जी, आप ऐसा करिए, DAKSHTA Academy बायोलॉजी सर्च करें, आपको पूरा फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। मैम स्कूल में प्रमोट करेंगे, thank you Priyanshu Raj ji, thank you आपके सपोर्ट के लिए, वीडियो को शेयर करने के लिए thank you. कुपोषण के बारे में क्लास लीजिए, okay ji nine ji. Class start हो चुकी है आशीष तो कुमार जी, तीन चार दिन हो गए हमारी, आप देख सकते हैं। अभी तो आठ बजे के आसपास चल रहा है। अपना इम्यूनिटी कैसे बढ़ाएं, तो विटामिन सी टैबलेट जो है अगर आप लेना चाहें तो मैं आप सभी को एडवाइस करूंगी कि आपको कोरोना है या नहीं है तो भी विटामिन सी वैक्सीन आप जब तक ये कोरोना चल रहा है तो रोज़ एक विटामिन सी की टैबलेट ज़रूर लें। किसी को डर डर होने पर वैक्सीन नहीं लगवाए हैं तो क्या होगा? लगवानी चाहिए जयप्रकाश जी। अभी राहुल राज जी, जो क्लास का टाइमिंग है आपको कम्युनिटी में बता दिया जाता है, तो चैनल को अगर कम्युनिटी में नहीं होता तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल को ज़रूर प्रेस कर ले, ताकि मेरे जब भी लाइव आए या कम्युनिटी में कुछ भी पोस्ट डालती हूँ आपको पता लग जाए, आपको नोटिफिकेशन यूट्यूब पर आ जाए, वरना आप कम्युनिटी पर चेक करते रहिए, क्लास आपको पता लग जाएगा। Rajved Dhulkut ji, DAKSHTA Academy search bar में आप करेंगे DAKSHTA Academy बायोलॉजी सर्च करेंगे तो मिल जाएगा फोल्डर।
मैम कोरोना सिम्टम एंड होने के बाद स्वाद चला गया है, रामविलास राठौर जी स्वाद चला गया है और कईयों को जो स्मेल भी नहीं आ रही है, ये चीज़ हो रहा है कोरोना पेशेंट्स के रिकवर होने के बाद भी। बिल्कुल लगवाइए राजू यादव, बिल्कुल वैक्सीन सभी को लगवानी चाहिए। ओके, चलिए कोई और क्वेश्चन आप लोगों का तो जल्दी पूछ लें, फिर एंड करते हैं क्योंकि क्लास हमने बता दिया। लास्ट में आपको बता दूं, एक बार वाइंड अप कर देती हूं आपका कि जो भारत की पहली anti Covid Medicine, मैं वैक्सीन की बात नहीं करी, भारत की पूर्ण रूप से स्वदेशी अगर वैक्सीन पूछा जाए कोरोना वैक्सीन की तो आंसर है आएगा कोवैक्सीन। अगर पूछा जाए Anti Covid Medicine पूर्ण रूप से स्वदेशी तो वो है आपकी 2DG, 2DG जिसकी फुल फॉर्म क्या है, टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज। इस मेडिसिन को भारत में जो भारत के इंस्टीट्यूट है DRDO, DRDO ने बनाया है, जिसका हेडक्वार्टर आपका न्यू दिल्ली में है। इस मेडिसिन को मंजूरी किसने दी है? जो सभी मेडिसिन को मंजूरी देती है हमारे देश में डीजीसीआई यानी कि drug controller general of India, जो हेडक्वार्टर इसका भी न्यू दिल्ली में है। DRDO ने इस मेडिसिन को बनाया है, लेकिन अभी आगे इसे मेडिसिन को बनाने का काम किसे दिया गया है? डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी को इसका काम दिया गया है। यह मेडिसिन क्या कैसे हमारे शरीर में जाके काम करती है? तो ये एक पाउडर फॉर्म में है जिसे पानी के साथ मिलाकर दिया जाता है। जब ये हमारे शरीर में जाती है तो वो वो हम जिसको भी कोरोना वायरस से जो इन्फेक्टेड है तो उसकी बॉडी में वो सेल जो कि कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड है, सिर्फ उन्हीं सेल्स पर जाकर ये जो मेडिसिन है वो उस पर इफेक्ट करेगी, वहाँ जाकर काम करती है। उस इन्फेक्टेड सेल की जो ग्रोथ है, उनकी जो एनर्जी प्रोडक्शन है, उसको ये मेडिसिन रोक देती है। तो इस तरह से काम करेगी। इसका फ़ायदा क्या होगा, क्या जो फंक्शन होगा इसका, कि इससे क्या होगा कि जो कोरोना वायरस के मरीज हैं वो जल्दी ठीक होंगे, तो जल्दी ठीक हो भी रहे हैं, और जो उनकी ऑक्सीजन पर डिपेंडेंसी है, निर्भरता है, उसे काफ़ी हद तक ये जो दवाई है वो कम कर देती है। क्लियर? तो ये मेन मेन चीज़ें थी इस मेडिसिन के बारे में जो मैंने वाइंड अप कर दिया है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल के लिंक को, इस वीडियो के लिंक को शेयर ज़रूर करें। बाकी किसी और वीडियो को करना चाहे तो उसको शेयर कर दें। और अगर आप चाहें तो इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, Twitter तीनों पर DAKSHTA Academy सर का अकाउंट है, वहाँ जाकर सर्च करें और फॉलो करें। लिंक आपको कम्युनिटी में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, लाइव कितने बजे आती हूँ योगेश जी, आपको बता दिया जाता है। चैनल पर जुड़े रहें, कम्युनिटी में देख लिया करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल को प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए जब भी लाइव आऊँ। भूषण प्रसाद पटेल जी, क्या कमेंट है आपका? चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much, take care and all the best. चलिए।